Hello friends, welcome to career study online coaching series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। लास्ट टाइम हमने स्टार्ट किया था time and work, तो आज का हमारा टॉपिक है time and work part two. तो पार्ट वन में हमने चेन रूल किया है, वहाँ से आपको जितने भी चेन रूल के क्वेश्चन है एक ही वीडियो में आपको सारे क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पर हम पार्ट टू में स्टार्ट करेंगे क्वेश्चंस जो वर्क पर डिपेंड करते हैं, जहाँ पर चेन रूल के अलावा क्वेश्चंस होते हैं। तो यहाँ पर आज का हमारा जो टॉपिक है वो बेसिक से है, लेकिन इस मेथड को आप समझिएगा कि हम कैलकुलेशन को कैसे कम कर रहे हैं, कैलकुलेशन को हमने कैसे कम करके और टाइम को कैसे हम मैनेज कर रहे हैं, इस चीज़ को आप समझ लीजिएगा ताकि हमारे जो हार्ड क्वेश्चंस हैं वो इजीली हो जाएं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, A can work a certain work in twenty days और simply A can do a piece of work in twenty days, ठीक है। B can work same work in thirty days, how many days they will finish the work if both work together. ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि ए जो है वो कोई काम ट्वेंटी डेज में करता है और बी उसी काम को थर्टी डेज में करता है। ठीक है, ए ट्वेंटी डेज में करता है, बी उसको थर्टी डेज में करता है। How many days they will finish the work if both work together. देखिए, आप अगर किसी भी बुक से सॉल्व करेंगे तो वहां पर आपको दिया होता है, इस तरह से सॉल्व किया होगा one by twenty plus one by thirty, solve करेंगे आंसर आएगा हमारा। वो चीज़ हमने नहीं करनी है, वन बाई में लेते हैं, हमें एलसीएम लेना पड़ता है, फिर उसको सॉल्व करते हैं। करना हमने वही है, ठीक है, वही हमारा बेसिक ही है, बस उसको थोड़ा इजी वे से मॉडिफाई करके हम यहाँ पर थोड़ा सा आसान कर देंगे उसको, ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। बस मेन पॉइंट है टाइम का। तो क्वेश्चन क्या है, दो लोग हैं ए एंड बी। ए किसी काम को करता है ट्वेंटी डेज में और बी उस काम को करता है थर्टी डेज में। ठीक है, A can work in twenty days and same work can be done by B in thirty days. बस आपने ये लिखा, क्वेश्चन हमारा यहाँ खत्म हो गया। हम अब हमें माइंड में रखना है कि हमने फाइंड करना है ए और बी दोनों मिलकर कितने टाइम में करेंगे। देखिए यहां से आपने क्या करना है, इन दोनों का एलसीएम लेना है। तो एलसीएम और एचसीएफ हमने करवा दिया है, काफ़ी इजी है। थर्टी यहाँ पर ग्रेटर है, थर्टी का टेबल पढ़ेंगे सिक्सटी आएगा। आप दूसरे वे से भी, नॉर्मल वे से भी एलसीएम फाइंड कर सकते हो। तो ट्वेंटी और थर्टी का एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी। देखिए अब यहां से हमने क्या करना है, ट्वेंटी से सिक्सटी कैसे बनेगा, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, बीस गुणा तीन साठ। और थर्टी से सिक्सटी कैसे बनेगा, तीस गुणा दो साठ। बस ये दो नंबर हमें चाहिए थे कि हम ये मान लेते हैं कि ए जो है वो बीस दिन में कर रहा है, बी जो है वो तीस दिन में कर रहा है। तो ये जो है टोटल वर्क कितना बन गया, अगर दोनों मिलकर काम करेंगे तो उन दोनों के लिए वर्क कितना बन गया, सिक्सटी वर्क बन गया। बी जो ए जो है वो एक दिन में थ्री टाइम वर्क कर रहा है, थ्री डेज ले रहा है, ये समझ सकते हैं हम कि थ्री डेज ले रहा है वो, और थर्टी जो है वो टू डेज ले रहा है, यानी कि टू पार्ट्स जो है किसी वर्क के एक दिन में वो कर रहा है। ठीक है, यहाँ से हमें फाइंड करना है कि उन्होंने दोनों ने मिलकर कितने टाइम में करना है। देखिए वो क्या करना है हमने, एलसीएम जो हमारा आया था 60 अपॉन ए और बी का जो यहाँ वैल्यू आ रही है थ्री प्लस टू फाइव, तो फाइव टू सिक्सटी कट करेंगे कितना आएगा ट्वेल्व। बिल्कुल सिंपल अप्रोच करनी है हमने। हमारे पास क्वेश्चन था ए जो है वो 20 दिन में करता है, बी जो है वो 30 दिन में। देखिए क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, आप इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, आपको इजी लग रहा होगा, लेकिन यहाँ पर फिर से एक बार आपको क्लियर कर दें, क्वेश्चन पर फोकस नहीं हो रहा है, फोकस हो रहा है मेथड पर, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा क्लियर रखिए। ए जो है वो 20 डेज में कर रहा है, बी जो है 30 डेज में कर रहा है। हमने क्या करना है, दोनों का एलसीएम लेना है। हमसे पूछा है ए और बी, यानी कि ए प्लस बी मिलकर कितने टाइम में करेंगे। तो यहाँ से 20 से 60 बना था 3 टाइम मल्टीप्लाई करके, और 30 से 60 बना था 2 टाइम मल्टीप्लाई करके। तो इन दोनों को ऐड करेंगे, जो भी आएगा उसको एलसीएम से डिवाइड कीजिए, वो हमारा आंसर होगा। यानी कि ए और बी दोनों मिलकर कितने टाइम में कर रहे हैं, 12 डेज में। ये हमने फाइंड करना था। सेकंड हमारा क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, प्रैक्टिस हो जाएगी यहाँ से आपकी। A does a work in 15 days, A जो है वो 15 डेज में कर रहा है। बी इन 30 डेज, बी जो है वो 30 डेज में कर रहा है। How many days if they work together, यानी कि अगर दोनों काम करेंगे तो कितना टाइम लगेगा। 15 और 30 दोनों का एलसीएम लेंगे कितना आएगा 30। 15 से 30 कैसे बनेगा, 15 टू जा 30, 30 से 30 वन जा 30। तो दोनों मिलकर कितना करेंगे, LCM upon two plus one three, three ten जा थर्टी, यानी कि 10 डेज में वो दोनों उस काम को फिनिश कर देंगे। देखिए बिल्कुल सिंपल चीज है, इस चीज को एक बार अच्छे से समझ लीजिए कि हम क्या करते हैं। हमने ए और बी लिखा, उनके वर्क का हमने एलसीएम लिया और ये देखा कि इस वर्क से एलसीएम कैसे बनेगा, किससे मल्टीप्लाई करेंगे, और इस वर्क से एलसीएम कैसे बनेगा, किससे हमें मल्टीप्लाई करना होगा। फिर हमने एलसीएम अपॉन ए और बी की जो ये वाली वैल्यूज आती हैं इनको हमने डिवाइड करना है, बस वो हमारा आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन है प्रैक्टिस के लिए, उसके बाद हम कुछ डिफरेंट टाइप करते हैं। P will work certain in 6 days, यानी कि कोई वर्क है पी उसको 6 डेज में करता है and B in 12 days. In how many days both will work. P जो है वो 6 डेज में करता है, बी उसको करता है 12 डेज में, तो दोनों एलसीएम कितना आएगा दोनों का 12, 6 और 12 का एलसीएम 12। यहाँ से 6 से 12 कैसे बनेगा, 6 टू जा 12, 12 वन जा 12, तो दोनों मिलकर कितने टाइम में करेंगे, 12 अपॉन टू प्लस वन थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर डेज में वो दोनों उस काम को कर सकते हैं। तो आई होप आपको जो ए और बी वाला कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। कॉन्सेप्ट से हमें मतलब नहीं है, हमें है मेथड से मतलब, तो मेथड आपको क्लियर हो गया होगा, ये हमारी होप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब क्वेश्चन क्या आ गया? A B C do a certain work in ten, twelve and fifteen days respectively, यानी कि ए जो है वो टेन डेज में, बी जो है वो ट्वेल्व डेज में और सी जो है वो फिफ्टीन डेज में उस काम को करता है। In how many days work can be completed if they work together, अगर वो इकट्ठा काम करें तो काम को हम कितने टाइम में खत्म कर सकते हैं। देखिए ए बी सी, ए करता है टेन डेज में, बी करता है ट्वेल्व डेज में, सी करता है फिफ्टीन डेज में। एलसीएम लेंगे तीनों का, तो टेन, ट्वेल्व और फिफ्टीन का एलसीएम कितना आएगा, तो ये आ जाएगा वन एट्टी। तो ये पहले कट हो जाएगा टेन, ट्वेल्व, फिफ्टीन का, सॉरी यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटी, बिकॉज सिक्सटी से ये तीनों डिवाइड हो जाएंगे इजीली। तो टेन, ट्वेल्व एंड फिफ्टीन का एलसीएम हमने निकाल लिया सिक्सटी। टेन से सिक्सटी कैसे बनेगा, टेन सिक्स जा सिक्सटी, ट्वेल्व से सिक्सटी, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी एंड फिफ्टीन से सिक्सटी, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। बस ये चीज़ें हमें मिल गई। तीनों मिलकर कितने में करेंगे, sixty upon A plus B plus C, ये वाली वैल्यूज ऐड करनी है, six plus five, eleven plus four, fifteen, fifteen four जा सिक्सटी, यानी कि फोर डेज में वो उस काम को कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A B C work a certain in ten, fifteen and twenty five days. फिर से सेम क्वेश्चन है, A B C ten, fifteen, twenty five, LCM लेंगे तो टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम कितना आएगा, वन फिफ्टी। ठीक है, वन फिफ्टीन का एलसीएम आ जाएगा। टेन से वन फिफ्टी कैसे बनेगा, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन से वन फिफ्टी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे और ट्वेंटी फाइव से सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे पास तीनों मिलकर कितने टाइम में इस वर्क को फिनिश करेंगे, एलसीएम लेंगे अपॉन fifteen plus ten, twenty five plus six, thirty one. ठीक है, बिल्कुल सिंपल। हमने यहाँ से तीनों का एलसीएम लेना है, टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम वन फिफ्टी, टेन से वन फिफ्टी बनेगा फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करके, फिफ्टीन से वन फिफ्टी बनेगा टेन से मल्टीप्लाई करके और ट्वेंटी फाइव से वन फिफ्टी बनेगा सिक्स से मल्टीप्लाई करके। तो यहाँ पर हमने एलसीएम अपॉन वन फिफ्टी अपॉन इनका ऐड करना होता है, fifteen plus ten, twenty five plus six, thirty one. तो यहाँ पर हम, हमारे पास ऑप्शन कई तरह से हो सकता है। अगर हमारे पास ऑप्शन दिया है एक तरह से डिफरेंट वे में दिया है, इस तरह से नॉर्मल नहीं है, पॉइंट में नहीं है, तो वो एक फ्रैक्शन में भी हो सकता है। तो वन फिफ्टी को अगर हम थर्टी वन से डिवाइड करते हैं तो ये बन जाएगा, फोर से डिवाइड करेंगे तो वन ट्वेंटी फोर, तो सिक्स एंड ये बन जाएगा टू, ट्वेंटी सिक्स। तो आंसर कितना आ जाएगा हमारा, four into twenty six by thirty one. इस तरह से आजकल आंसर दिए जाते हैं, ऑप्शन दिए जाते हैं, तो four into twenty six by thirty one, ठीक है, जन-, हम डिवाइड करके इस आंसर को फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है A B C do a work in four days, यानी कि ए बी और सी जो हैं वो तीनों जो हैं फोर डेज में किसी काम को कर देते हैं। A alone can do in eighteen days and B in twelve days, so how many days will C do it. देखिए सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन अब क्या है, अब दिया है हमें, एक दिया है कि ए किसी काम को करता है, A alone can do in eighteen days, B किसी काम को उसी काम को ट्वेल्व डेज में करता है, और ए बी और सी तीनों करते हैं फोर डेज में, तो A plus B plus C करते हैं फोर डेज में। देखिए जो क्वेश्चन में दिया है वही लिखना है हमने और वहीं से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ए करता है एटीन डेज में, बी करता है ट्वेल्व डेज में, और ए बी सी तीनों यानी कि A plus B plus C मिलकर उस काम को करते हैं फोर डेज में। पहले तो हमारा काम है एलसीएम ही लेंगे, ठीक है, एटीन ट्वेल्व एंड फोर, तो एटीन ट्वेल्व एंड फोर का एलसीएम कितना आएगा, थर्टी सिक्स, ठीक है, एटीन ट्वेल्व एंड फोर का एलसीएम आ जाएगा थर्टी सिक्स। अब यहां से एटीन टू जा होते हैं थर्टी सिक्स, ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा एंड फोर नाइन, ठीक है, तो हमारे पास आ गया टू थ्री एंड नाइन। अब देखते हैं कि क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या है। So how many days will C do it, यानी कि सी कितने दिन में करेगा, ठीक है। अब इस चीज को समझेंगे थोड़ा, अगर हमारे पास क्वेश्चन इस तरह का है। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया है A plus B plus C, A दिया है और बी दिया है। अगर हम A plus B plus C में से ए और बी को माइनस कर लेते हैं, यानी कि A plus B plus C में से माइनस करते हैं ए, माइनस करते हैं सी, माइनस करते हैं बी, जो हमें वैल्यूज दी हैं, तो ए से ए कट हो जाएगा, बी से बी कट हो जाएगा, यानी कि फाइनल वैल्यू किसकी रहेगी, सी की वैल्यू रहेगी। देखिए इस चीज को समझ लीजिए, क्या किया हमने कि अगर हम A plus B plus C वाली वैल्यू लेते हैं, ये वाली वैल्यू, उसमें से हम ए और बी को माइनस कर दें तो हमारे पास वैल्यू कौन सी रहेगी, ए और बी कट हो जाएगा, हमारे पास वैल्यू सी रहेगी।
वही कॉन्सेप्ट हमने यहाँ यूज करना है। A plus B plus C की वैल्यू कितनी है, हम ये वाली वैल्यू लेते हैं नीचे वाली, तो A plus B plus C की वैल्यू है नाइन, ठीक है, माइनस करेंगे ए की वैल्यू है टू, माइनस करेंगे बी की वैल्यू है थ्री, तो नाइन माइनस फाइव फोर, यानी कि हमें फोर लेना है। तो LCM upon thirty six upon C के लिए कितनी वैल्यू है फोर, तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो सी कितने दिन में करेगा, नाइन डेज में, ठीक है। I hope आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा ये कि अगर ए 18 डेज में कर रहा है, बी 12 डेज में कर रहा है, सी 9 डेज में कर रहा है, तो तीनों मिलकर उसको 4 डेज में करेंगे। क्वेश्चन क्या था कि ए बी सी तीनों मिलकर कर रहे हैं 4 डेज में, ए कर रहा है 18 डेज में, बी कर रहा है 12 डेज में। हमने फिर से एलसीएम लिया, 36 आया, ये हमने कांस्टेंट जो हमारे वैल्यूज आनी थी वो हमने फाइंड कर ली। अब हमने क्या किया, हमने ये देखा कि हमसे पूछा है सी की वैल्यू, तो सी कैसे आएगा, जैसे ऊपर वाले केस में हमसे पूछा था कि ए और बी दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो ए प्लस बी यानी कि हमने इन दोनों को ऐड किया, तीन पूछे तो तीनों को ऐड किया। इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में पूछा है सी की वैल्यू, सी की वैल्यू कैसे आएगी, अगर हम A plus B plus C वाली वैल्यू में से इन दोनों को माइनस करें तो न्यूमेरिकली जो वैल्यू आएगी वो किसके इक्वल होगी। अब हम अल्फाबेटिकली देखते हैं, A plus B plus C में से अगर हम ए और बी को माइनस करते हैं तो हमारे पास सी की वैल्यू आती है। तो बस एलसीएम अपॉन वही सी की वैल्यू हमने डिवाइड की, हमारे पास आंसर फाइनल आ गया। अब आपके पास लास्ट क्वेश्चन है, if A can do two by five of a work in ten days, ठीक है। देखिए पहले तो यहां से आपको कैलकुलेट क्या करना है, ए जो है, ए की अगर हम बात करें two by five of work कर रहा है ये टेन डेज में, तो कंप्लीट वर्क यानी कि वन वर्क कितने में करेगा, कंप्लीट वर्क कितना होता है, वन होता है। टू बाई फाइव वर्क करता है वो टेन डेज में, वन वर्क कितने में करेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई में ये टू नीचे जाएगा, फाइव ऊपर जाएगा, तो फाइव यहाँ आ जाएगा, टू नीचे, फाइव टू, टू फाइव जा टेन, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, यानी कि ए कितने दिन में करेगा, ट्वेंटी फाइव डेज में। सेम हम बी के लिए फाइंड कर लेते हैं, and B can do one by three of the same work in five days, यानी कि बी जो है वो वन बाई थ्री करता है फाइव डेज में, तो वो कंप्लीट वन वर्क कितने में करेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई में थ्री ऊपर जाएगा और वन जो है वो नीचे आ जाएगा यहाँ से, तो फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, यानी कि अब यहाँ से हमारे पास वैल्यू क्या आ गई कि ए जो है अगर टू बाई फाइव जो है किसी वर्क का two by five ten days में करता है तो वो कंप्लीट वर्क कितने में करेगा, ट्वेंटी फाइव डेज में। और बी अगर किसी वर्क का वन बाई थर्ड करता है फाइव डेज में तो कंप्लीट वर्क करेगा वो फिफ्टीन डेज में। बस ये हमें चाहिए था, हमसे पूछा है कंप्लीट वर्क दोनों मिलकर कितने में करेंगे, ठीक है, how many days they will take to complete work by working together. तो ए बी एक कर रहा है ट्वेंटी फाइव में, एक कर रहा है फिफ्टीन डेज में, दोनों का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव से ये बन जाएगा सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जा फिफ्टीन फाइव जा, तो seventy five upon three plus five eight, तो कितना बनेगा ये? Eight into nine seventy two plus three, तो nine into three by eight answer आ जाएगा हमारा। तो I hope आपको ये मेथड क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन ये उस तरह के नहीं है कि आपको afcat के एग्जाम में आए, हाँ आपका कोई स्टेट का एग्जाम है, आपको आसानी से इस तरह के क्वेश्चन मिलेंगे। लेकिन अगर afcat के एग्जाम की बात करें तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं आने वाले हैं, लेकिन इस मेथड को थोड़ा समझ लीजिए। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चंस जो हैं वो तभी आसानी से होंगे अगर आपने ये चीज़ जो है समझ ली। तो नेक्स्ट टाइम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.